प्लेटलेट्स प्राय करके डेंगू फीवर में गिर जाते हैं और हमारे एक रसायन औषधि है गिलोय। आजकल गिलोय के साथ पपीता है, एक फल भी आ रहा है आजकल जिसको कीवी कहते हैं, तो इनका भी बड़ा अच्छा रोल है। वैसे गिलोय ज़्यादा बेटर है। गिलोय एक तो ज्वरनाशक कही गई है और गिलोय हमारी पुराने से पुराने ज्वर जो टाइफाइड से लेके मलेरिया, डेंगू सब पे काम करती है। और गिलोय इसके साथ साथ डायबिटीज़ को भी रोकती है, इम्यून सिस्टम को डेवलप करती है। तो गिलोय ज़रूर इस्तेमाल करनी चाहिए, गिलोय प्राय करके घरों में लगानी चाहिए। और गिलोय का छः इंच लंबा तना लेना चाहिए और उसका स्वरस, ये मेद रसायनों में ही वर्णित है, तो ये ब्रेन का टॉनिक भी है एक प्रकार का, तो बच्चों के लिए, पढ़ने वाले बच्चों के लिए भी बहुत लाभदायक है। और इससे इम्यून सिस्टम डेवलप होता है। इससे डेंगू फीवर में विशेष रूप से जो प्लेटलेट्स की कमी होती है वो भी बढ़ती है इसमें।
तो एक तो हो गया इसके बचाव, दूसरा कोई साइड इफेक्ट भी होता है?
हमारी दवाइयों का तो कोई साइड इफेक्ट नहीं है। इसके साथ साथ हमें ये भी ध्यान रखना है कि मच्छरों से कैसे बचाव करें। मच्छरों से बचाव के लिए हमारा नीम जो है बहुत गुणकारी है। नीम के पत्ते, उसका स्वरस विधि से स्वरस निकाल लें और उसको जो ऑल आउट वगैरह आजकल इस्तेमाल हो रही है उसमें ऑल आउट की जगह को लिक्विड उसका स्वरस डाल दिया जाए नीम का, तो वो ज़्यादा बेटर है। एक तो वो हार्मफुल नहीं है, वो सांस के साथ अंदर जाएगा तो कोई नुकसान उसका नहीं है, कोई किसी प्रकार का प्रदूषण उससे नहीं होता है और बहुत लाभदायक है और एंटीसेप्टिक प्रभाव छोड़ता है नीम। नीम जो है कुष्ठ रोग की तो रामबाण दवा कही गई है। स्किन के रोगों के साथ साथ जो वायरल वायरस इस पर सब पे काम करता है,
तो ऑल आउट में वो उसका रस काम करेगा?
बिल्कुल करेगा। जो उसका रस जो है एक निश्चित मात्रा में डाला जाता है और उसमें कुछ कपूर वगैरह, मेंथोल वगैरह ऐसी चीज़ें जिससे वो उसमें इवापोरेशन हो, बाष्प निर्मित होती है।
नहीं, ये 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 तो जानकारी में आया था कि कपूर और सरसों का तेल मिक्स करके उसको उसको प्रयोग करें, लेकिन नीम का जो आप बता रहे हैं ये अलग ही।
हाँ, नीम का भी है, नीम का करना चाहिए वैसे। और कुछ रिसर्चों में लेटेस्ट आयुर्वेद वाले निकालने भी लगे इसका।